नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का मेरे YouTube channel पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज़ अवश्य करिए। आज हम बात करते हैं कि GR का manual control electric conventional loco में कैसे किया जाता है। जब हमारे कन्वेंशनल लोको में एमपी या ईईसी, ईईसी मतलब इमरजेंसी इलेक्ट्रिक कंट्रोल, इन दोनों से नाच नहीं आ रहा होता है, उस समय हम GR का मैनुअल कंट्रोल करते हैं। उसके लिए क्या-क्या शर्तें हैं, कैसे किया जाता है, शर्तें एवं तरीका। क्या शर्तें और क्या तरीका है? पहला, डीजे क्लोज होना चाहिए। दूसरा, एमपीजे चलने की दिशा में होना चाहिए तथा एलएसबी की बत्ती बुझी होनी चाहिए। एलएसबी की बत्ती बुझी होनी चाहिए। एमपी एन पर होना चाहिए ताकि हमारे लाइन कॉन्टेक्टर क्लोज रहें एवं बीएलवीएमटी ऑन होना चाहिए। बीएलवीएमटी इसलिए ऑन होना चाहिए क्योंकि हमारे ब्लोअरों को ठंडा करने के लिए ट्रैक्शन मोटर, ब्लोअर मोटर चलने चाहिए। ZSMS switch की पोजीशन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब हम मैनुअल कंट्रोल करते हैं तो ZSMS switch चाहे जिस पोजीशन पर हो उससे कोई भी मतलब नहीं होता है, वो आइसोलेट हो जाता है। ZSMGR से GR handle, जिसको कि manual control handle MCH कहते हैं, इसको 6 बजे की पोजीशन से एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर, एंटी क्लॉकवाइज 3 बजे की पोजीशन में निकाल लेते हैं, जिससे हमारा पाको स्विच दब जाएगा और इसके कारण SMGR के सर्वो मोटर, SMGR के सर्वो मोटर को जाने वाली हवा का रास्ता बंद हो जाता है, यानी सर्वो मोटर को जाने वाली न्यूमेटिकली सप्लाई बंद हो जाती है तथा सर्वो मोटर को जो हवा गई थी वो वहाँ से वातावरण में निकल जाती है तथा V1 और V2 ये जो इलेक्ट्रो वाल्व हैं इनकी भी इलेक्ट्रिकली सप्लाई कट जाती है।
अब GR हैंडल यानी manual control handle को GR shaft में छः बजे की पोजीशन में लगाते हैं और लोको पायलट और असिस्टेंट आपस में सामंजस्य बैठाते हैं। अब वो सामंजस्य चाहे झंडी ऊपर नीचे करके आपस में वो सामंजस्य बनाए या हाथ का इशारा करके या सीटी कोड से, जैसे कि मान लिया उन्होंने सीटी कोड रखा कि लोको पायलट कह रहा है कि हम जब कंटिन्यू हार्न बजाएंगे तब आपको नाच घटाना है और जब छोटी छोटी हार्न बजाएंगे तो एक नाच आपको बढ़ाना है। इस तरह करके कोई भी आपस में सामंजस्य बनाए रहेंगे, उस हिसाब से लोको पायलट असिस्टेंट को निर्देश देगा नाच बढ़ाने या घटाने के लिए और उसी निर्देश के अनुसार असिस्टेंट को नाच बढ़ाएगा या घटाएगा। कैसे करेगा वो देखिए कि लोको पायलट के निर्देशानुसार असिस्टेंट नाच बढ़ाने के लिए एमसीएच को यानी manual control handle को 360 डिग्री या एक पूरा चक्कर क्लॉकवाइज घुमाएगा। कैसे घुमाएगा? क्लॉकवाइज। तथा नाच घटाने के लिए एंटी क्लॉकवाइज तथा नाच घटाने के लिए पूरा एक चक्कर, एक पूरा चक्कर एंटी क्लॉकवाइज घुमाएगा। और जब भी असिस्टेंट ये नाच बढ़ाएगा या घटाएगा वो 0.6 सेकंड के अंदर ही चक्कर घुमा लेगा, चाहे नाच बढ़ाने के लिए चाहे नाच घटाने के लिए। ऐसा अगर नहीं करेगा तो क्यू चौवालीस के माध्यम से डीजे हमारा ओपन हो जाएगा। होता क्या है, आप लोगों को जो हमने सर्किट बताया था डीजे कंट्रोल का, क्यू एक सौ अट्ठारह का एक नॉर्मली ओपन इंटरलॉक और GR close on zero and full notch का एक इंटरलॉक लगा था, किसके ऊपर? क्यू चौवालीस के ऊपर। तो जैसे ही हम नाच लेते हैं वैसे ही होता क्या होता है कि ये GR close on zero and full notch का जो इंटरलॉक लगा हुआ है ये ओपन हो जाता है और क्यू चौवालीस की सप्लाई कट जाती है। चूँकि क्यू चौवालीस के अंदर 0.6 सेकेंड का टाइम लैग है तो ये 0.6 सेकेंड तक अपना सप्लाई भले ही इसकी कट गई है लेकिन वो अपने आप को पिकअप बनाए रहती है। और अगर 0.6 सेकेंड के अंदर GR ड्रम घूम के वापस पूरे नाच पे पहुंच गया तो ये इंटरलॉक फिर क्लोज हो जाएगा, जिसके कारण क्यू चौवालीस की सप्लाई बनी रहेगी और डीजे हमारा क्लोज रहेगा। लेकिन अगर नाच बढ़ाने या घटाने में 0.6 सेकंड से हमने ज़्यादा ले लिया तो हमारा क्यू चौवालीस के माध्यम से डीजे ट्रिप कर जाएगा। ध्यान देने वाली बात इसमें यह है कि मैनुअल कंट्रोल के समय स्पीड मैक्सिमम 40 के एम पी एच ही रहेगी। इससे कम आप चला सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम यही रहेगा। और manual control block section clear करने के लिए ही किया जाता है। अगर लोको पायलट ने नाच घटाने के लिए असिस्टेंट से कहा, असिस्टेंट बजाय नाच घटाने के वो नहीं समझ पाया, नाच बढ़ा रहा है या नहीं घटा रहा है, उसी नाच पे रोके रह गया, या कोई असामान्य परिस्थिति लोको पायलट के सामने आती है, तो वो बी एल डी जे के द्वारा डी जे ओपन कर देगा, जिससे कि पावर मिलना बंद हो जाएगा और वह ए नाइन से ब्रेकिंग करके गाड़ी सुरक्षित खड़ी कर लेगा। जब हमारा ब्लॉक सेक्शन क्लियर हो जाएगा, उस समय जब हम स्टेशन पर पहुंचेंगे तो पुनः एम सी एच हैंडल को GR shaft से निकाल कर वापस हम ZSMGR में लगाएंगे। कैसे? तीन बजे की पोजीशन में करके क्लॉकवाइज घुमाकर, क्योंकि इस बार एंटी क्लॉक किया था तो इस बार क्या करेंगे, GR shaft से निकालकर ZSMGR में तीन बजे की पोजीशन में लगाकर क्लॉकवाइज घुमाकर छः बजे की पोजीशन में करेंगे एवं पाको स्विच का उठा होना कंफर्म करेंगे और उसके बाद एमपी से नाच लेंगे। सफलता मिलने या ना मिलने जैसा भी हमारे साथ हुआ वो हम क्या करेंगे, टीएलसी को सूचित कर देंगे। इस तरह हम एमपी से या ईसी से नाच ना आने पर हम GR का मैनुअल कंट्रोल करेंगे।
यहाँ पे देखिए, ये SMGR handle है जो यहाँ से यहाँ ये दिख रहा है। ये इस समय छः बजे की पोजीशन में है। इसको इस तरफ एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर तीन बजे की पोजीशन पे कर लेते हैं, तब इसको निकालते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पाको स्विच। ये जो राउंड में हमने दिखाया यही पाको स्विच है। जब इस manual control handle को तीन बजे करके पोजीशन पे निकालते हैं तो ये पाको स्विच दब जाता है, जिससे इधर से आने वाली न्यूमेटिकली सप्लाई जो कि इस रिड्यूसिंग वाल्व और इस प्रेशर गेज में उसका प्रेशर शो करता है, इस लाइन से जाती है, ये यहीं पे ब्लॉक हो जाती है। और जो हवा हमारे सर्वो मोटर में गई है, SMGR के जो सर्वो मोटर में हवा गई है, वो यहीं से एग्जॉस्ट हो जाती है। साथ ही साथ VE1 VE2 की इलेक्ट्रिकली सप्लाई भी कट जाती है। ये ZSMS switch है। इस स्विच का पोजीशन MP और EEC के लिए किया जाता है। मैनुअल कंट्रोल में इसको छूने की ज़रूरत नहीं है।
और जब वापस हमको एमपी से नाच लेना होगा तो ये जब तीन बजे से इसको वापस छः बजे की पोजीशन में क्लॉकवाइज घुमाएंगे तब ये हैंडल नीचे आएगा और ये पाको स्विच जब ऊपर उठ जाएगा तो SMGR के सर्वो मोटर का इलेक्ट्रिकली और न्यूमेटिकली सप्लाई पुनः चालू हो जाएगा। उसके बाद एमपी से नाच लिया जा सकता है। ये जो SMGR का पूरा ये यूनिट है ये कॉरिडोर नंबर टू में लगा हुआ है। ये देखिए SMGR handle है GR shaft पे। ये हमने क्लॉकवाइज में पॉइंट सिक्स सेकंड के अंदर घुमाएंगे तो नाच बढ़ेगा और एंटी क्लॉकवाइज में घुमाएंगे तो नाच घटेगा। ये उसी SMGR unit के नीचे शाफ्ट ये लगा हुआ है।